Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज हम बात करने वाले राजस्थान के मंदिरों से संबंधित 100 महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, चित्तौड़गढ़ किले के निम्नलिखित मंदिरों में से कौन सा एक जैन मंदिर है? ऑप्शन ए कुंभश्याम मंदिर, ऑप्शन बी सतवीस देवरी मंदिर, ऑप्शन सी समिधेश्वर मंदिर, ऑप्शन डी तुलजा भवानी मंदिर। तो इसका सही आंसर है सतवीस देवरी मंदिर। चित्तौड़गढ़ के किलों में 27 जैन मंदिर हैं, इसलिए 27 को 7 और 20 यानी 20 और 7 27 देवरी मंदिर बोलते हैं, इसको सतवीस देवरी मंदिर बोलते हैं और ये जैन धर्म से संबंधित है। दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन, चौमुखा जैन मंदिर स्थित है। चौमुखा जैन मंदिर ऑप्शन ए रणकपुर में, ऑप्शन बी आबू में, ऑप्शन सी जोधपुर में, ऑप्शन डी कोटा में। तो इसका सही आंसर है रणकपुर। रणकपुर का जो मंदिर है आदिनाथ का मंदिर, उसको चौमुखा जैन मंदिर भी बोला जाता है। और दूसरा जो अन्य मंदिर है वो नेमिनाथ मंदिर कहलाता है, जिसको वैश्याओं का मंदिर भी कहते हैं। चलते हैं आगे की ओर। तीसरा क्वेश्चन है, पुष्कर के अतिरिक्त किस स्थान पर ब्रह्मा जी का मंदिर है? पहला A Varkana Pali, B Asotra Barmer, C Sujangarh Churu और डी ओसिया जोधपुर। तो इसका सही आंसर है आसोतरा बाड़मेर। ठीक है, तो आसोतरा बाड़मेर में पुष्कर में भी ब्रह्मा जी का मंदिर है और आसोतरा बाड़मेर में भी ब्रह्मा जी का मंदिर है। तो आगे बढ़ते हैं चौथा प्रश्न की तरफ। संबोधि धाम किस झील के समीप स्थित है? ए कायलाना झील, बी बालसमंद झील, सी पुष्कर झील, डी आनासागर झील। तो इसका सही आंसर है कायलाना झील। कायलाना झील आपकी स्थित है जोधपुर में और उसी के पास में संबोधि धाम स्थित है। इसके अलावा आप बता दूं बालसमंद झील जो है वो भी जोधपुर में स्थित है, पुष्कर झील अजमेर में है, आनासागर झील भी अजमेर में है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पांचवा क्वेश्चन, निम्न में से किस व्यक्ति ने दिलवाड़ा में आदिनाथ मंदिर का निर्माण करवाया था? मतलब किसने करवाया था? A Vimal Shah, B Tejpal, C Vastupal और डी शंकरपाल। तो इसका सही आंसर है विमल शाह। जो विमल वसही या विमल शाही मंदिर है उसी को ही आदिनाथ मंदिर बोला जाता है। और जो लूणवसही मंदिर है उसका निर्माण करवाया था तेजपाल और वस्तुपाल ने, तेजपाल और वस्तुपाल ने। लेकिन इसका सही उत्तर है ए। छठे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। छठा क्वेश्चन है, नाथ संप्रदाय का प्रमुख तीर्थ स्थल महामंदिर कहाँ स्थित है? तो महामंदिर से आपको पता चल गया होगा, महामंदिर से A Pali, B Jodhpur, C Nagaur और डी बीकानेर। तो इसका सही आंसर है जोधपुर। महामंदिर जोधपुर में स्थित है और नाथ संप्रदाय का यह प्रमुख तीर्थ स्थल है। तिजारा जैन मंदिर, सातवां क्वेश्चन, तिजारा जैन मंदिर किस जिले में स्थित है? Option A Ajmer, option B Alwar, option C Churu, option D Jaipur. तो आपको पता होगा तिजारा अजमेर में स्थित, अलवर में स्थित है, इसलिए सही आंसर हो जाएगा इसका अलवर। आगे बढ़ते हैं आठवें क्वेश्चन की ओर। जैन मंदिरों के लिए प्रसिद्ध स्थान नारलाई जिस जिले में स्थित है वह है? A Udaipur, B Jodhpur, C Pali, D Jalore. तो इसका सही आंसर है पाली। नारलाई स्थान कहाँ पे है? पाली है, जो जैन मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। अगला है, महिषासुर मर्दिनी या महिष मर्दिनी की प्रतिमा किस मंदिर में है? तो इसका सही आंसर है सच्चिया माता मंदिर, जो कि ओसिया में स्थित है, सच्चिया माता मंदिर।
दसवां क्वेश्चन देखते हैं, सास बहू का मंदिर स्थित है। तो सास बहू का मंदिर स्थित कहाँ पर है? ए ऑप्शन अर्थुना में, बी नागदा में, सी सोमनाथ में, डी आहड़ में। तो इसका सही ऑप्शन है नागदा में। नागदा कहाँ पे है? उदयपुर में। और इस सास बहू के मंदिर को सहस्त्रबाहु मंदिर भी बोला जाता है। और ये मेवाड़ की प्रथम राजधानी थी नागदा। सच्चिया माता का मंदिर कहाँ स्थित है? A Osian, B Bilara, C Tijara और डी आसिंद। तो इसका सही आंसर है ओसिया। ओसिया में सच्चिया माता का मंदिर स्थित है। बिलाड़ा कहाँ आया हुआ है? तो बिलाड़ा आया हुआ है जोधपुर में, तिजारा अलवर में और आसिंद भीलवाड़ा में। बारहवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हर्षद माता का मंदिर कहाँ स्थित है? तो हर्षद माता का मंदिर A option Abhaneri Dausa, B option Osian Jodhpur, C option Narlai Pali, D option Asotra Barmer. तो इसका सही आंसर है आभानेरी दौसा। आभानेरी दौसा में हर्षद माता का मंदिर है, जबकि हर्ष महादेव का मंदिर सीकर में है। बी ऑप्शन ओसिया जोधपुर में सच्चिया माता का मंदिर अपने पढ़ लिया था अभी, नारलई पाली में था, जो जैन मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। चारभुजानाथ मंदिर किस जिले में स्थित है? तेरहवां question. A Karauli, B Bhilwara, C Udaipur, D Rajsamand. Charbhuja मंदिर अलग है और चारभुजा नाथ मंदिर अलग है। अगर नाथ आ जाए पीछे तो समझ लेना ये नाथ संप्रदाय संबंधित है, इसलिए ये राजसमंद में स्थित है। इसका सही आंसर हो जाएगा राजसमंद। चौदह क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चांदखेड़ी के जैन मंदिर किस जिले में स्थित है? A Banswara, B Jhalawar, C Dungarpur और डी कोटा। तो इसका सही आंसर है झालावाड़। झालावाड़ के चांदखेड़ी में स्थित है जैन मंदिर। पंद्रह क्वेश्चन देखते हैं। श्री नाकोड़ा जैन तीर्थ का अन्य नाम क्या है? नाकोड़ा जैन तीर्थ का अन्य नाम क्या है? ए भैरू तीर्थ, बी जैन नगर, सी मेवा नगर और डी पवित्र नगर। तो इसका सही ऑप्शन है मेवा नगर। भैरव भैरव का एक मंदिर भी है वहां पे, इसका मतलब ये नहीं कि भैरव सही आंसर, भैरव गलत आंसर है यहाँ पे। इसका सही आंसर है मेवा नगर। सोलवा, पुष्कर अजमेर स्थित मंदिर है। कौन सा मंदिर पुष्कर में है? ब्रह्मा मंदिर, सावित्री मंदिर, गायत्री मंदिर या उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर है उपरोक्त सभी, तीनों मंदिर पुष्कर में स्थित है। अगला है सत्रहवां क्वेश्चन, मथुराधीश मंदिर कहाँ स्थित है? मथुराधीश मंदिर A Kota, B Bharatpur, C Udaipur, D Bikaner. तो इसका सही आंसर है कोटा। कोटा में मथुराधीश मंदिर स्थित है। अठारहवां क्वेश्चन, राजस्थान में कैला देवी का मंदिर किस जिले में स्थित है? सिंपल क्वेश्चन है। तो ए ऑप्शन है Sawai Madhopur, B Karauli, C Alwar, D Bharatpur. तो इसका सही आंसर है करौली। कैला देवी मंदिर कहाँ पे है? करौली। उन्नीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान में किस स्थान पर बडली माता का मंदिर स्थित है? देखो बडली, एक बडली शिलालेख भी है और एक बडली माता का मंदिर भी है। इसके ऑप्शन देख लेते हैं, A Amer, B Akola, C Bilara, D Desnok. तो इसका सही आंसर है अकोला, जो कि चित्तौड़गढ़ में। तो चित्तौड़गढ़ में बडली माता का मंदिर है, जबकि बडली का अभिलेख अजमेर में स्थित है। बडली का अभिलेख जो मिला है वो अजमेर से मिला है। बिलाड़ा आपको बता ही दिया था जोधपुर में है, और देशनोक बीकानेर, आमेर जयपुर में। ठीक है, तो इसका सही आंसर है अकोला। इसको छिपों का अकोला भी बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है बीसवा, राजस्थान में बडली माता का मंदिर किस नदी के किनारे स्थित है? अभी मैंने बताया अकोला, बडली माता का मंदिर अकोला में है और चित्तौड़गढ़ में है, और ये किस नदी किनारे है? बेड़च नदी किनारे। ये है बेड़च नदी के किनारे। अगला क्वेश्चन है इक्कीसवां, विश्व में चूहों की देवी के रूप में प्रसिद्ध करणी माता का मंदिर राजस्थान में स्थित है। कहाँ पे स्थित है? A Amer, B Deshnok Bikaner, C Rewasa Sikar, D Bilara Jodhpur. तो इसका सही आंसर है देशनोक बीकानेर। देशनोक में करणी माता का मंदिर है और करणी माता भी राठौड़ों की कुल देवी है बीकानेर के। और आमेर में शीला देवी का मंदिर है, रेवासा में जीण माता का मंदिर है, बिलाड़ा जोधपुर में आई माता का मंदिर है। तो इस प्रकार आगे बढ़ते हैं बाईसवें क्वेश्चन की ओर। निम्न में से किस राजवंश की कुल देवी करणी माता है? तो आपको भी मैंने बताया राठौड़ वंश की कुल देवी करणी माता है। राजस्थान में किस स्थान पर आई माता का मंदिर स्थित है? तो मैंने भी थोड़ी देर पहले ही बताया था, option A Chaksu, B Akola, option C Rewasa, D Bilara. तो सही आंसर हो गया बिलाड़ा। बिलाड़ा कहाँ पे है? जोधपुर में। रेवासा कहाँ पे है? सीकर में। अकोला चित्तौड़गढ़ और चाकसू जयपुर में। राजस्थान में किस देवी के मंदिर को दरगाह या वडेर भी कहा जाता है? लटियाल माता के मंदिर ए, बी आई माता के मंदिर को, सी आजमा देवी के मंदिर को और डी छीक माता के मंदिर को। तो इसका सही आंसर है आई माता के मंदिर को। जो आई माता का मंदिर को की जो मंदिर है उसको क्या बोलते हैं? दरगाह या वडेर भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं पच्चीसवां, राजस्थान में शीला देवी का मंदिर कहाँ पे है? तो चाकसू जयपुर, रामगढ़ अलवर में भी है, बारां में भी है, आमेर और चोमू। तो शीला देवी का मंदिर कहाँ पे है राजस्थान के? सही उत्तर है आमेर। आमेर में शीला देवी का मंदिर है। चोमू भी जयपुर में। राजस्थान में शीतला माता का मंदिर किस स्थान पर है? शीतला माता का मंदिर A Deshnok, B Amer, C Chaksu, D Phalodi. तो इसका सही उत्तर है चाकसू। चाकसू में शीतला माता का मंदिर है और यह मेला भी भरता है और ये जयपुर में स्थित है और फलोदी भी जयपुर में। राजस्थान में छींक माता का मंदिर किस जिले में स्थित है? टोंक में, कोटा जिले में, जयपुर जिले में या सीकर जिले में? तो इसका सही उत्तर है जयपुर जिले में। हम बात करें छींक माता की, एक छींच माता है उनका मंदिर है बांसवाड़ा में, लेकिन छींक माता का मंदिर कहाँ पे है? जयपुर जिले में। अगला क्वेश्चन है अट्ठाईसवां, अट्ठाईसवें में क्या है? राजस्थान में जीर्ण माता का मंदिर कहाँ स्थित है? आमेर जयपुर, फलोदी जोधपुर, तलवाड़ा बांसवाड़ा और रेवासा सीकर। तो सही उत्तर है इसका रेवासा सीकर, वहां पे जीर्ण माता का मंदिर है। लटियाल माता का मंदिर राजस्थान में कहाँ स्थित है? तो इसका सही उत्तर कौन सा होगा? A Bhadesar, B Phalodi, C Bhinmal, D Osian. तो इसका सही उत्तर है फलोदी। फलोदी कहाँ पे है? जोधपुर में। लटियाल माता का मंदिर जोधपुर में। राजस्थान में आमजा देवी का मंदिर कहाँ पे स्थित है? राजस्थान में आमजा देवी का मंदिर कहाँ पे स्थित है? तो इसका सही आंसर है राजसमंद। इसका आंसर है राजसमंद। अगला आगे बढ़ते हैं। राजस्थान में सिकराय माता या सकराय माता का मंदिर किस जिले में स्थित है? झालावाड़, जालोर, झुंझुनू या डूंगरपुर? तो इसका सही उत्तर है झुंझुनू। उदयपुर वाटी झुंझुनू, पूरा नाम है उदयपुर वाटी, जगह का नाम उदयपुर वाटी झुंझुनू। बत्तीसवां क्वेश्चन, शाकंभरी माता का मंदिर स्थित है। आपने पढ़ा होगा अजमेर के चौहान, शाकंभरी के चौहान वैसे तो A Paroli, B Dungla, C Sambhar और डी गोगुंदा। तो उसका सही उत्तर है सांबर। सांबर के चौहान थे, आपने पढ़ा होगा, तो सांबर में शाकंभरी माता का मंदिर स्थित है। सांबर कहाँ पर स्थित है? जयपुर में। अगला क्वेश्चन है तैंतीसवां, विश्व का सबसे बड़ा सती माता का मंदिर राजस्थान के किस जिले में है? A Udaipur, B Jhunjhunu, C Pali, D Jhalawar. तो इसका सही उत्तर है झुंझुनू। अगला क्वेश्चन, राजस्थान की अंतिम सती रूप कंवर थी, वह राजस्थान के किस जिले में सती हुई थी? A Sikar, B Jhunjhunu, C Ajmer और डी नागौर। अपन ने आगे वाले तैंतीसवें क्वेश्चन में पढ़ा था कि सती माता का मंदिर राजस्थान के किस जिले में? झुंझुनू में था। लेकिन जो अंतिम सती रूप कंवर हुई थी राजस्थान के, वह हुई थी सीकर जिले में। वह किस जिले में हुई थी? सीकर जिले में। आगे बढ़ते हैं पैंतीसवां क्वेश्चन, त्रिपुर सुंदरी का प्राचीन मंदिर राजस्थान में कहाँ स्थित है? बिलाड़ा जोधपुर, रेवासा सीकर, तलवाड़ा बांसवाड़ा या खुदड़ नागौर। ठीक है, तो इसका सही आंसर है तलवाड़ा बांसवाड़ा, वहां पे त्रिपुर सुंदरी का मंदिर है। अगला क्वेश्चन 36, महाराणा कुंभा द्वारा निर्मित कुंभ स्वामी या कुंभ श्याम मंदिर, विष्णु मंदिर कहाँ पे स्थित है? सिवाना दुर्ग में, कुंभलगढ़ दुर्ग में, अचलगढ़ दुर्ग में या चित्तौड़गढ़ दुर्ग में? तो इसका सही उत्तर है कुंभलगढ़ दुर्ग में, जिसने जिसको महाराणा कुंभा ने बनाया था। सैंतीसवां, नौ गजा का जैन मंदिर किस जिले में स्थित है? नौ गजा का जैन मंदिर कहाँ स्थित है? अजमेर, भरतपुर, अलवर या सवाई माधोपुर? तो इसका सही उत्तर है अलवर। अलवर में नौ गजा का जैन मंदिर स्थित है, सरिस्का में। आगे बढ़ते हैं अड़तीस, तिजारा में कौन से जैन तीर्थंकर का प्रसिद्ध मंदिर है? तिजारा में कौन से जैन तीर्थंकर का प्रसिद्ध मंदिर है? A Adinath, B Parshvanath, C Chandraprabhu और डी महावीर जी। तो इसका सही उत्तर है चंद्रप्रभु। यहाँ चंद्रप्रभु का मेला भी भरता है तिजारा में, और तिजारा मैंने आपको बताया कहाँ पे है? अलवर में। नंदिनी माता तीर्थ किस जिले में स्थित है? A Jalore, B Banswara, C Baran, D Bundi. तो इसका सही उत्तर है बांसवाड़ा। नंदिनी माता का मंदिर कहाँ पे है? बांसवाड़ा। नंदिनी या नंदनी भी लिखा आ सकता है। चालीसवां क्वेश्चन है, हाड़ौती का खजुराहो या राजस्थान का मिनी खजुराहो कहा जाता है? काकुनी मंदिर समूह, भंडदेवरा शिव शिव मंदिर, गढ़गच्छ देवालय और कछुआ कणचुआ का शिव मंदिर। तो इसका सही उत्तर है भंडदेवरा शिव मंदिर, जो कि बारा में स्थित है। और वो हाड़ौती का खजुराहो, हाड़ौती क्षेत्र होना जरूरी है क्योंकि हाड़ौती का खजुराहो इसको बोला जाता है, इसलिए ये बारा कोटा या भी हो सकता है, तो इसलिए ये बारा वाला है भंडदेवरा का शिव मंदिर। कंसुआ का शिव मंदिर कोटा में है, लेकिन कंसुआ का शिव मंदिर इसका सही उत्तर नहीं, इसको राजस्थान का मिनी खजुराहो भी कहते हैं भंडदेवरा को।
राजस्थान में सबसे पहला समयांकित मंदिर है ए गणेश मंदिर, बी शीतलेश्वर महादेव मंदिर, सी तिरुपति बालाजी मंदिर सुजानगढ़ और डी महामंदिर जोधपुर। तो इसका सही उत्तर है शीतलेश्वर महादेव मंदिर झालरापाटन। ये सबसे पहला समयांकित मंदिर मंदिर है। इस पर तिथि अंकित है छह सौ नवासी ईस्वी। जो झालरापाटन कहाँ पे है? झालावाड़ में। आगे बढ़ते हैं बयालीसवें क्वेश्चन की ओर। ग्वालियर के महाराजा महादजी सिंधिया की पत्नी जो कि मराठा थे, महारानी गंगाबाई की स्मृति में निर्मित बाईसा महारानी का मंदिर स्थित है। बनेड़ा भीलवाड़ा, मांडलगढ़ भीलवाड़ा, सहाड़ा भीलवाड़ा और गंगापुर भीलवाड़ा। ठीक है, सभी भीलवाड़ा में। मांडलगढ़ तो आपको पता ही होगा, बनास बेड़च मेलाल का संगम है। और इसका सही उत्तर है गंगापुर भीलवाड़ा। यहाँ पे बाईसा महारानी का मंदिर है। कि अगला क्वेश्चन है 43, केशवराय पाटन में केशवराय जी के प्रसिद्ध मंदिर का निर्माण किसने कराया? राव अनिरुद्ध सिंह, राव बुद्ध सिंह, राजा शत्रुशाल या राजा सूरजमल? तो इसका उत्तर है राजा शत्रुशाल। शत्रुशाल ने इसका निर्माण कराया था केशवराय जी का। भीलवाड़ा के प्राचीन मंदाकिनी मंदिर स्थित हैं बिजोलिया, मांडलगढ़, शाहपुरा या जहाजपुर। तो मंदाकिनी मंदिर बिजोलिया में स्थित है। मंदाकिनी मंदिर कहाँ पे है? बिजोलिया में। तो सही उत्तर हो गया बिजोलिया। अगला क्वेश्चन है पैंतालीस, असावरा माता का मंदिर जहां लकवे का इलाज किया जाता है स्थित है। तो उसका सही उत्तर है भदेसर चित्तौड़गढ़। भदेसर चित्तौड़गढ़ में असावरा माता का मंदिर है और यहाँ लकवे का इलाज किया जाता है। कुछ चीज़ें ध्यान रखें, जैसे बड़ी चादरी चित्तौड़गढ़ में, छोटी चादरी प्रतापगढ़ में, गंग गंगरार चित्तौड़गढ़ में, निम्बाहेड़ा भी चित्तौड़गढ़ में। जैन तीर्थकर सुमतिनाथ जी को समर्पित भांडासर का जैन मंदिर कहाँ स्थित है? A Alwar, B Tijara, C Mahavir ji Karauli, D Bikaner. तो इसका सही उत्तर है बीकानेर। भांडासर के मंदिर कहाँ पर स्थित है? बीकानेर, जिसको शाह भांडा ने बनाया था, राव लूणकर्ण के समय बनाया था। जावर का विष्णु मंदिर बनाया था, किसने बनाया था? महाराणा कुंभा ने, रानी पद्मिनी ने, सी महाराणा कुंभा की पुत्री रमाबाई ने या डी महाराणा राज सिंह ने। तो इसका सही उत्तर है महाराणा कुंभा की पुत्री रमाबाई ने। रमाबाई ने क्या बनाया था? जावर का विष्णु मंदिर बनाया था। रमाबाई महाराणा कुंभा की पुत्री थी, संगीत ज्ञाता थी और इसको वागीश्वरी नाम से भी बुलाते थे। आगे बढ़ते हैं। किस मंदिर के बारे में कहा जाता है उसके निर्माण में पानी के स्थान पर घी का इस्तेमाल किया गया था? ए हवेली मंदिर उदयपुर, बी भांडा शाह जैन मंदिर बीकानेर, सी जामेश्वर महादेव उदयपुर और श्री डी श्री करली कल कलगीधर बागोर साहिब भीलवाड़ा। तो इसका सही उत्तर है भांडा शाह जैन मंदिर, जो अभी मैंने बताया था, जो बीकानेर में स्थित है। इसके निर्माण में देसी घी का उपयोग किया था, बहुत सारे देसी घी का उपयोग किया था नींव बनाने में। तो आगे बढ़ते हैं 49 क्वेश्चन, सराड़ा तहसील के का, कातनबाड़ा गांव में गोसण बाबाजी मंदिर में बड़ी संख्या में पत्थर के बैलों की मूर्तियां चढ़ाई जाती है। यह स्थान राज्य के किस जिले से संबंधित है? A Barmer, B Udaipur, C Jodhpur और डी नागौर। तो इसका सही उत्तर है उदयपुर। अगला, राजस्थान के गुर्जर प्रतिहार कालीन महामारू शैली में निर्मित मंदिर हैं। ए सोमेश्वर मंदिर, बी दिलवाड़ा का जैन मंदिर, सी सारसोमा मंदिर कोटा और डी समिधेश्वर मंदिर चित्तौड़गढ़। तो इसका सही उत्तर है सोमेश्वर मंदिर किराड़ू। महामारू शैली क्या होती है मैं एक आपको बता देता हूँ। शैलियाँ तीन प्रकार की होती है मंदिर निर्माण की, नागर शैली, द्रविड़ शैली और बेसर शैली। जो नागर शैली है उसकी एक उपशैली है महामारू शैली। तो नागर शैली में किस टाइप के मंदिर होते हैं? तो पहले टाइप के मंदिर होते हैं जिसमें एक ही मूर्ति हो, पूरे मंदिर एक ही हो और मूर्ति भी एक हो, तो उसको बोलते हैं एकायतन शैली का मंदिर। एक होता है जिसमें कोनों कोनों पर छोटे छोटे मंदिर हो एक ही प्रांगण के ऊपर और बीच में एक मूर्ति हो, तो उसको बोलते हैं पंचायतन शैली। मतलब पांच मूर्तियां हो जाती है एक ही मंदिर में, तो उसको बोलते हैं पंचायतन शैली। और एक होती है बहुत सारे मंदिर एक साथ बनाए जाते हैं अलग अलग देवताओं के, उसको बोला जाता है महामारू शैली। तो आप ध्यान रखना महामारू शैली किसे कहते हैं। इसका सही उत्तर बता दिया मैंने आपको, सोमेश्वर मंदिर किराड़ू। अगला बढ़ते हैं, डूंगरपुर में बेणेश्वर का शिवालय बनाया। बेणेश्वर कहाँ पे स्थित है? नवा टापरा, ठीक है, डूंगरपुर में स्थित है और सोम माही और जाकम के संगम पर स्थित है। तो इसका शिवालय किसने बनाया था? महारावल प्रति सिंह ने, महारावल डूंगर सिंह ने, महारावल आसकरण ने या महारावल वैरिसाल ने? तो इसका सही उत्तर है सी, महारावल आसकरण ने। 52 हनुमान जी की दाढ़ी मूछ युक्त मंदिर है। सालासर चूरू, ददरेवा चूरू, तिरुपति बालाजी सुजानगढ़ चूरू, खोल के मैदान हनुमान जी कोटा। तो इसका सही उत्तर है सालासर बालाजी चूरू। यहाँ पे दाढ़ी मूछ वाले हनुमान जी है जिनकी मूर्ति में दाढ़ी मूछ उगी हुई है या लगाई हुई है। 53 क्वेश्चन, हनुमानगढ़ के भद्रकाली मंदिर का निर्माण करवाया गया था, किसने करवाया था? ए बीकानेर महाराजा अनूप सिंह, बी बीकानेर महाराजा जैत्र सिंह, सी बीकानेर महाराजा राय सिंह, डी बीकानेर महाराजा राम सिंह। तो इसका सही उत्तर है बीकानेर महाराजा राम सिंह। तो भद्रकाली मंदिर का निर्माण किया था हनुमानगढ़ में बीकानेर महाराजा राम सिंह ने। देव सोमनाथ मंदिर स्थित है सोम नदी के तट पर, माही नदी के तट पर, जाकम नदी के तट पर, अनास नदी के तट पर। इसका सही उत्तर है सोम नदी के तट पर। अभी मैंने आपको बताया था सोम, माही और जाकम इसका संगम है जो कौन सा था? बेणेश्वर धाम, जो डूंगरपुर में स्थित है। तो सोम नदी के तट पर देव सोमनाथ का मंदिर स्थित है। चाकसू में शीतला माता का मंदिर बनवाया, किसने बनाया? महाराजा माधव सिंह द्वितीय, महाराजा राम सिंह, महाराजा ईश्वरी सिंह, महाराजा मान सिंह द्वितीय। ये चारों नाम किससे संबंधित हैं?
जयपुर के राजाओं से संबंधित है। तो इसका सही उत्तर चाकसू कहाँ पे है? जयपुर में है, इसलिए राजाओं के नाम भी जयपुर के हैं। और इसका सही उत्तर है महाराजा माधव सिंह द्वितीय, इसने शीतला माता का मंदिर बनाया था। किस चौहान शासक ने पुष्कर में वराह मंदिर का निर्माण करवाया था? तो ए अजयराज, बी विग्रहराज, सी अर्णोराज और डी पृथ्वीराज चौहान। तो इसका सही उत्तर है अर्णोराज। ठीक है, ये अजमेर के सब चौहान है, चौहान वंश के नाम है। फिफ्टी सेवन क्वेश्चन है, ताड़केश्वर का मंदिर जयपुर का निर्माण किसने करवाया था? ए माधो सिंह, बी दीवान विद्याधर, सी विमल शाह, डी शिल्पी शोभन देव। ठीक है, तो इसका उत्तर है सही दीवान विद्याधर। दीवान मतलब वहाँ के मंत्री होते थे, जैसे प्रधानमंत्री होता है वैसे। तो जयपुर के जो दीवान थे, जयपुर के जो मंत्री थे विद्याधर, उन्होंने किसका निर्माण करवाया था? ताड़केश्वर के मंदिर का निर्माण कराया था। और ये भी याद रखें ताड़केश्वर का मंदिर कहाँ स्थित है? तो जयपुर में स्थित है। विमल शाह जो जिसने विमल, ये कौन है जिसने विमलवसी मंदिर का निर्माण करवाया था। और शिल्पी शोभन देव कौन है? लूणवसी का शिल्पकार, लूणवसी का शिल्पकार है ये। इसका सही उत्तर है दीवान विद्याधर। अगला है कपिल मुनि का मंदिर कहाँ स्थित है? A Kolayat, B Dhulev, C Sawai Madhopur और डी दौसा। तो इसका सही उत्तर है कोलायत। कोलायत कहाँ पे है? बीकानेर में। तो कपिल मुनि का मंदिर बीकानेर में है। धुलेव कहाँ पे है? उदयपुर में। ये चीज ध्यान रखें। निम्नलिखित में किस मंदिर को सात सहेलियों का मंदिर भी कहा जाता है? ए पद्मनाथ जैन मंदिर, बी शांतिनाथ जैन मंदिर, सी चौमुखा जैन मंदिर और डी वरकाणा जैन मंदिर। तो इसका सही उत्तर है पद्मनाथ जैन मंदिर। इसको सूर्य मंदिर भी कहा जाता है और झालरापाटन में स्थित है और इसको सात सहेलियों का मंदिर कहा जाता है। यहाँ पे सूर्यदेव का मूर्ति है जो घुटनों तक जूते पहने हुए है। राजस्थान के अधिकांश मंदिर किस शैली में बने हुए हैं? ए नागर शैली, द्रविड़ शैली, सी बेसर शैली और डी पंचायतन शैली। तो मैंने बताया था पंचायतन शैली नागर शैली का ही एक पार्ट है और नागर शैली द्रविड़ शैली मिलके या फिर दोनों का मिक्सचर बेसर शैली होती है। तो राजस्थान के अधिकांश मंदिर नागर शैली के हैं। क्यों? कह सकते हैं कि उत्तरी भारत में नागर शैली चलती थी और दक्षिण भारत में द्रविड़ शैली। तो अपन राजस्थान उत्तरी भारत में आता है, इसलिए नागर शैली के मंदिर इसमें ज़्यादा है। सोनी जी की नसिया जिसे लाल मंदिर भी कह, कहते हैं, राजस्थान के किस जिले में स्थित है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। A Bikaner, B Ajmer, C Barmer और डी उदयपुर। तो इसका सही आंसर है अजमेर। 62 क्वेश्चन, लेटे हनुमान जी की मूर्ति के लिए कौन सा मंदिर प्रसिद्ध है? मंडलेश्वर मंदिर बांसवाड़ा, सालासर बालाजी मंदिर चूरू, तिरुपति बालाजी मंदिर चूरू और पांडुपोल मंदिर अलवर। तो इसका सही उत्तर है पांडुपोल मंदिर अलवर। यहाँ पर भगवान की हनुमान जी की लेटे हुए मूर्ति और उसी की पूजा की जाती है।
63 क्वेश्चन है, किस मंदिर को राजस्थान का मिनी माउंट आबू कहते हैं? बिरला मंदिर जयपुर, बी तिरुपति बालाजी मंदिर चूरू, हल्देश्वर महादेव मंदिर बाड़मेर, ब्रह्मा मंदिर पुष्कर। ठीक है, तो आप यहाँ ध्यान रख सकते, मिनी माउंट आबू मतलब वो पहाड़ी पे होना जरूरी है। तो आपको पता है हल्देश्वर की पहाड़ियाँ हैं, ठीक है, जो छप्पन की पहाड़ियाँ है उसमें सबसे बड़ी पहाड़ी हल्देश्वर की पहाड़ी है जो बाड़मेर में स्थित है। ये नाकोड़ा जी का मंदिर भी स्थित है। तो हल्देश्वर महादेव मंदिर कहाँ पे स्थित है? बाड़मेर में। इसी को ही कहा, क्या कहा जाता है? मिनी माउंट आबू कहा जाता है। 64, आ, एक मिनट, इस 63 क्वेश्चन में आपने देखा हो छप्पन की पहाड़ियाँ, छप्पन की पहाड़ियाँ तो बाड़मेर में स्थित है, लेकिन छप्पन का मैदान कहाँ पे है? बांसवाड़ा डूंगरपुर। ठीक है, छप्पन का मैदान कहलाता है, छप्पन गांवों का समूह छप्पन का मैदान कहलाता था, जो माही नदी द्वारा सिंचित है। लक्ष्मण जी का मंदिर राजस्थान में किस जिले में स्थित है और इसका निर्माण किसने करवाया था? ए अलवर और राणा कुंभा ने करवाया था, बी भरतपुर बलदेव सिंह, सी जालोर जगमाल सिसोदिया और डी सिरोही देवदत्त। तो इसका सही उत्तर है भरतपुर। लक्ष्मण जी का मंदिर कहाँ पर स्थित है? भरतपुर में, उसका निर्माण करवाया था बलदेव सिंह ने। और अगला क्वेश्चन है 65, शेर पर सवार गणेश जी की मूर्ति किस मंदिर में है? देखो गणेश जी का वाहन चूहा होता है लेकिन वो शेर पर सवार है। अब देख लो किसमें है? ए बाजना गणेश मंदिर, बी त्रिनेत्र गणेश मंदिर, सी हेराम गणेश गणपति मंदिर और डी द्वारिकाधीश मंदिर। तो द्वारिकाधीश तो होगा नहीं क्योंकि ये श्री कृष्ण से भगवान से संबंधित है, तो इन तीनों में से ऊपर में से है। तो इसका सही उत्तर है हेराम गणपति मंदिर। हेराम गणपति मंदिर कहाँ है? हेराम गणपति मंदिर बीकानेर में स्थित है, ये है बीकानेर में स्थित। बाजना गणेश मंदिर है सिरोही में, त्रिनेत्र है रणथंभौर में। और 66 क्वेश्चन देखें, राजस्थान का वह मंदिर जिसके निर्माण में सैकड़ों मन देसी घी का प्रयोग हुआ है। आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था, ए शीतलेश्वर महादेव मंदिर, बी पार्श्वनाथ जैन मंदिर, सी हल्देश्वर महादेव मंदिर और डी भांडासा मंदिर। तो जो भांडासा जैन मंदिर था बीकानेर, तो उसको बनाने में सैकड़ों मन देसी घी का प्रयोग हुआ था। 67 क्वेश्चन है, मचकु-, मचकुंड महादेव मंदिर राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो A answer, A Dungarpur, B Dholpur, C Chittorgarh और डी सिरोही। तो इसका सही आंसर है धौलपुर। खंडित शिवलिंग की पूजा किस मंदिर में होती है? ए शीतलेश्वर महादेव मंदिर, बी बेणेश्वर महादेव मंदिर, सी घुसमेश्वर महादेव मंदिर और डी कंसुआ का शिव मंदिर। तो इसका सही उत्तर है बेणेश्वर महादेव मंदिर। यहाँ पर खंडित शिवलिंग की पूजा होती है, जो कि 5 जगह से खंडित है, बाकी कहीं पर भी खंडित शिवलिंग की पूजा नहीं होती है। कर्णसुआ का शिव मंदिर कोटा में मैंने आपको बता ही दिया था। 69, स्वर्ण मंदिर के बाद भारत का सबसे बड़ा गुरुद्वारा बुड्ढा जोहड़ राजस्थान के किस जिले में है? इसका निर्माण फतेह सिंह ने करवाया था। ए हनुमानगढ़, बी गंगानगर, सी बीकानेर और डी जोधपुर। आपको पता है कि पंजाब गुरुद्वारा पंजाब में अमृतसर है। उसके बाद सबसे पास में कौन सा राजस्थान का एरिया है? गंगानगर। तो इसका सही आंसर है गंगानगर। तो गंगानगर में बुड्ढा जोहड़ नाम का गुरुद्वारा है।
और स्वर्ण मंदिर के बाद सबसे बड़ा है, जिसको हरमिंदर साहब भी कहते हैं स्वर्ण मंदिर को। राजस्थान का वह मंदिर कौन सा है जहां कृष्ण जी की काले रंग की वह मूर्ति जिसकी पूजा मीराबाई करती थी? ए शीतलेश्वर मंदिर, बी जगत शिरोमणि मंदिर, सी अचलेश्वर मंदिर और डी द्वारिकाधीश मंदिर। तो इसका सही उत्तर है जगत शिरोमणि मंदिर, जो कि उदयपुर में। अगला है, जयपुर में स्थित प्रसिद्ध कल्कि मंदिर किसे अर्पित है? A Shivji, B Vishnu, C Parshvanath और डी काली माता। आपने पढ़ा होगा कलयुग में कल्कि जन्मेगा, मतलब कल्कि का अवतार होगा। कल्कि का अवतार कौन लेगा? विष्णु भगवान लेंगे। इसलिए जयपुर में स्थित ये किसका मंदिर है? विष्णु जी का, जिसको जय सिंह द्वितीय ने बनाया था। धनुषधारी निजरा हनुमान जी मंदिर राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो इसका सही उत्तर है जयपुर। अगला है 73, थार के वैष्णो देवी कही जाने वाली तनोट माता का मंदिर कहाँ है? A Churu, B Bikaner, C Jaisalmer और डी बाड़मेर। सबको पता है इसका उत्तर है जैसलमेर। तनोट माता का मंदिर कहाँ पे है? जैसलमेर, जिसको थार की वैष्णो देवी भी कहा जाता है या जवानों की देवी भी कहा जाता है, क्योंकि वो बॉर्डर एरिया में स्थित है। जेम्स टोड ने किसे चार भुजा मंदिर कहा? ए सुंदा मंदिर, बी सात सहेलियों का मंदिर, सी सूर्य मंदिर और डी केवाई माता मंदिर। तो सही उत्तर है सात सहेलियों का मंदिर, जो कि झालरापाटन झालावाड़ में स्थित है और सूर्य मंदिर भी कहते हैं इसको। 75 क्वेश्चन, करोड़ तैंतीस करोड़ देवी देवताओं का मंदिर कहाँ है? 33 करोड़ देवी देवताओं का मंदिर कहाँ है? A Udaipur, B Jodhpur, C Bikaner और डी सिरोही। तो 33 करोड़ देवी देवताओं का मंदिर कहाँ है? तो इसका सही उत्तर है बीकानेर। इसका सही उत्तर है बीकानेर। आगे बढ़ते हैं, ओसवालों की कुल देवी कही जाने वाले सच्चिया माता का मंदिर कहाँ है? ठीक है, A Bilara Jodhpur, B Phalodi Jodhpur, D Osian C Osian Jodhpur और डी मंडोर जोधपुर। तो इसका सही उत्तर है ओसिया जोधपुर। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन, सच्चिया माता मंदिर ओसिया में ही है। 77 क्वेश्चन है, एकमात्र विभीषण मंदिर राजस्थान के किस जिले में स्थित है? A Nagaur, B Pali, C Jodhpur और डी कैथून कोटा। तो विभीषण का मंदिर जो कि रावण का भाई था रामायण के अंदर, तो उसका मंदिर कैथून कोटा में स्थित है और ये एकमात्र मंदिर है। इसके अलावा अगर रावण के मंदिर की बात करें तो रावण का मंदिर कोटा में नहीं है, जबकि दशहरा कोटा का फेमस है। रावण का मंदिर कहाँ पे है? जोधपुर में। जोधपुर में याद रखने का क्या तरीका है, जो रावण की पत्नी थी मंदोदरी, वह मंडोर से संबंध रखती थी या मंडोर की थी। तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं कि रावण का मंदिर कहाँ पे है, तो जोधपुर में। अधरशिला मंदिर, अधरशिला मंदिर राजस्थान के किस जिले में है जो जमीन से आधा इंच ऊपर होने के कारण झूलता हुआ प्रतीत होता है? तो इसका सही उत्तर है जोधपुर। और ये अधरशिला मंदिर रामदेव जी से संबंधित मंदिर है, रामदेव जी का मंदिर है, ये भी ध्यान रखें। केवाय माता का मंदिर राजस्थान के किस जिले में स्थित है? A Churu, B Nagaur, C Ajmer और डी बांसवाड़ा। तो इसका सही उत्तर है नागौर।
अस्सी क्वेश्चन नंबर अस्सी, और प्रसिद्ध चौमुखा जैन मंदिर या रणकपुर जैन मंदिर, ठीक है, रणकपुर के जैन मंदिर को ही चौमुखा जैन मंदिर कहा जाता है। मैंने आगे भी बताया था राजस्थान के किस जिले में स्थित है और इस मंदिर का शिल्पी कौन है। ए नागौर और शिल्पी अर्जुन है, बी पाली भाणावा मुकुंद, सी जोधपुर कीर्तिधर और डी पाली देपाक। तो जो रणकपुर का जैन मंदिर है वह पाली में स्थित है और इसका शिल्पी कौन है? भाणा व मुकुंद, भाणा व मुकुंद। अगला है 81, रसिया बालम का मंदिर व कुमारी कन्या का मंदिर राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो इसका आंसर है A Barmer, B Jalore, C Sirohi और डी जोधपुर। आपने पढ़ा होगा माउंट आबू के बारे में। माउंट आबू में नक्की झील है, नक्की झील किसने खोदी थी? कहावत है कि रसिया बालम ने खोदी थी। तो माउंट आबू के अंदर रसिया बालम का भी मंदिर है और कुंवारी कन्या का भी मंदिर है। तो माउंट आबू कहाँ स्थित है? सिरोही में, इसलिए इसका सही आंसर है सिरोही। राजस्थान का वह मंदिर कौन सा जहाँ भगवान शिव के अंगूठे की पूजा की जाती है? ए शीतलेश्वर महादेव मंदिर, बी बेणेश्वर महादेव मंदिर, सी कर्णसुआ का शिव मंदिर और सी अचलेश्वर महादेव मंदिर। तो आपको पता भी होगा ये भी कि माउंट आबू के अंदर एक मंदिर है महादेव जी का जहाँ शिव के अंगूठे की पूजा की जाती है और उसका नाम है अचलेश्वर महादेव मंदिर। राजस्थान के की वैष्णो देवी किसे कहा जाता है? तनोट माता, ए, बी जीण माता, सी अर्बुदा देवी और डी चामुंडा देवी। ठीक है, तो तनोट माता को तो थार की वैष्णो देवी कहा जाता है, जबकि राजस्थान की वैष्णो देवी किसको कहा जाता है? अर्बुदा देवी को। अर्बुदा देवी का मंदिर कहाँ पर स्थित है? माउंट आबू सिरोही में, जिसको अदर देवी भी बोलते हैं। 84 देवड़ा चौहान का कुल देवता कहे जाने वाले सारणेश्वर महादेव का मंदिर कहाँ स्थित है? आपको पता होगा देवड़ा चौहान कहाँ राज करते थे? तो सिरोही में राज करते थे, इसलिए सारणेश्वर महादेव मंदिर कहाँ पर स्थित है? सिरोही। तो उत्तर हो गया सिरोही, सी। प्राचीन काल से ही तांत्रिक विद्या के लिए प्रसिद्ध काला गोरा भैरव मंदिर राजस्थान के किस जिले में है? तो इसका आंसर है A Dungarpur, B Sawai Madhopur, C Sirohi और डी उदयपुर। तो इसका सही उत्तर हो गया सवाई माधोपुर। इसका सही उत्तर है सवाई माधोपुर। प्रसिद्ध सास बहु मंदिर कहाँ है? A Dungarpur, B Sawai Madhopur, D C Sirohi और डी उदयपुर। सास बहु मंदिर जिसको सहस्त्र बाहु मंदिर भी कहा जाता है, ठीक है, तो मैंने आपको पहले बताया था ये नागदा में स्थित है और नागदा कहाँ पे है? उदयपुर में। नागदा कहाँ पे है? उदयपुर में। सही उत्तर हो गया उदयपुर। प्रसिद्ध मामा भांजा मंदिर कहाँ पे है? ए कैथून कोठा, अटरू बारा, मंडोर जोधपुर, सौरसन बारा। इसका सही उत्तर है अटरू बारा। अटरू बारा में प्रसिद्ध मामा भांजा मंदिर स्थित है। 88 क्वेश्चन नंबर, सहरिया जनजाति का मुख्य आस्था स्थल कहा जाने वाला सीताबाड़ी वाल्मीकि मंदिर राजस्थान के किस जिले में है? आपको पता होगा सहरिया जनजाति कहाँ ज्यादा निवास करती है? बारह जिले में, ठीक है, तो इसका सही उत्तर हो गया बारह।
यहाँ वाल्मीकि मंदिर स्थित है। गंगा मंदिर किस शहर में स्थित है? A Alwar, B Bharatpur, C Dholpur, D Karauli. तो इसका सही उत्तर है भरतपुर। भरतपुर में गंगा मंदिर स्थित है। नाइन्टी क्वेश्चन देखते हैं। भंवर माता का मंदिर, भंवर माता का मंदिर कहाँ स्थित है? जैसलमेर, चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़ या बांसवाड़ा? तो इसका सही उत्तर है प्रतापगढ़। प्रतापगढ़ में भंवर माता का मंदिर स्थित है। नवलखा जैन मंदिर स्थित है, कहाँ स्थित है? Pali, B Sirohi, C Jalore, D Jodhpur. तो इसका सही उत्तर है पाली। पाली में नवलखा जैन मंदिर स्थित है। राजस्थान में मेवा नगर नाम से प्रसिद्ध है। पार्श्वनाथ जैन मंदिरों के लिए, जीरे के उत्पादन के लिए, सूखे मेवों के निर्यात के लिए या कठपुतली मदों के निर्यात के लिए। तो मेवानगर किसको बोलते हैं? जो नाकोड़ा तीर्थ स्थल था उसको मेवानगर बोला जाता है। और नाकोड़ा कहाँ पे है? जैन मंदिर है बाड़मेर में, छप्पन की पहाड़ियों में, मैंने आपको बताया था अभी थोड़ी देर पहले। तो वहाँ पार्श्वनाथ जैन मंदिर के लिए फेमस है मेवानगर। राजस्थान का अमरनाथ किसे कहा जाता है? आ, कहा जाता है पाली जिले के सादड़ी कस्बे के पास गुफा में स्थित परशुराम महादेव मंदिर। बी नीमच माता उदयपुर, सी गौतमेश्वर तीर्थ प्रतापगढ़, डी आशापुरा माता कोटा। तो इसका सही उत्तर है ए, पाली जिले में सादड़ी कस्बे के पास गुफा में स्थित परशुराम महादेव मंदिर। तो ये उत्तर हो गया ए। इसको राजस्थान का अमरनाथ कहा जाता है। देखो पाल सादड़ी जब आता है तो पाली जिले में भी सादड़ी है और छोटी सादड़ी भी है और बड़ी सादड़ी भी है। बड़ी सादड़ी चित्तौड़गढ़ में, छोटी सादड़ी प्रतापगढ़ में। आगे बढ़ते हैं। कुशाल माता का मंदिर, जो भव्य मंदिर जिसका निर्माण महाराणा कुंभा ने करवाया था, कहाँ पे स्थित है? A Banswara, B Bhilwara, C Badnore और डी सिरोही। इसका सही उत्तर है सिरोही। सपने से बना मंदिर कहलाता है या सपनों में बना मंदिर कहलाता है या सपनों का मंदिर कहलाता है, कौन सा है? ए एकलिंग जी का मंदिर कैलाशपुरी, बी जगदीश मंदिर उदयपुर, सी जगत का अंबिका मंदिर उदयपुर और डी गोटिया अंबा का मंदिर बांसवाड़ा। तो इसका सही उत्तर है जग जगदीश मंदिर उदयपुर। इसका सही उत्तर है जगदीश मंदिर उदयपुर। केसरियानाथ का मंदिर है ऋषभदेव मंदिर धुले उदयपुर, आहड़ का जैन मंदिर उदयपुर, सी वाल्मीकि मंदिर बारा और डी द्वारिकाधीश मंदिर कांकरोली। तो इसका सही उत्तर है ऋषभदेव मंदिर धुलेव उदयपुर। केसरियानाथ जी को ऋषभदेव ऋषभदेव को ही केसरियानाथ बोला जाता है, इनको काला बाबूजी भी बोला जाता है और ये स्थित है धुलेव में और जो कि कोयल नदी के किनारे पे स्थित है उदयपुर में। इन्हीं को केसरियानाथ जी बोला जाता है क्योंकि यहाँ पे इनके ऊपर बहुत सारी केसर चढ़ाई जाती है। केसर चढ़ाने के कारण ही इनको केसरियानाथ जी बोला जाता है और इनकी केसर का पानी पी के भील लोग कभी झूठी सौगंध नहीं खाते हैं। आगे बढ़ते हैं। मेवाड़ का खजुराहो किसे कहा जाता है? जगत का अंबिका मंदिर, जगदीश मंदिर, एकलिंग जी का मंदिर और ऋषभ देव का मंदिर। तो इसका सही उत्तर है ए, जगत का अंबिका मंदिर, जो कहाँ पे उदयपुर में है और इसको क्या कहा जाता है? मेवाड़ का खजुराहो। मिनी खजूर मिनी खजुराहो और हड़ौती का खजुराहो किसको बोलते हैं? भणदेवरा मंदिर, जो कि बारा में। और मेवाड़ का खजुराहो जगत का अंबिका मंदिर और राजस्थान का खजुराहो किराड़ू बाड़मेर।
चालुक्य राजा वीर धवल के महामंत्री वस्तुपाल व तेजपाल द्वारा निर्मित कराया गया मंदिर है। देखो देलवाड़ा में आ, मंदिर है विमल शाही और लूणवसी मंदिर। तो इसमें ऑप्शन देख लेते पहले, ए विमल शाही का विमल शाही का जैन मंदिर या लूणवसी जैन मंदिर, सी भगवान कुतुनाथ का जैन मंदिर और डी पित्तलहर का भीमासा मंदिर। तो मैं बात कर रहा था जो माउंट आबू वहाँ पे देलवाड़ा, देलवाड़ा में दो मंदिर फेमस है, विमल शाही और लूण लूणवसी मंदिर। जो विमल शाही मंदिर है उसका निर्माण करवाया था चालुक्य राजा भीम के मंत्री विमल शाह ने, इसलिए उसको विमल शाह जैन मंदिर बोला जाता है। और जो लूणवसी मंदिर है वो चालुक्य राजा वीर धवल के महामंत्री वस्तुपाल और तेजपाल द्वारा निर्मित किया गया था। तो लूणवसी इसका सही उत्तर हो जाएगा। 99 क्वेश्चन, आबू पर्वत पर स्थित विमल वसही जैन मंदिर के शिल्पकार थे। तो मैंने बताया था आपको लूणवसही के शिल्पकार थे जो शोभनपाल और विमल शाही वसही के जैन मंदिर के शिल्पकार थे कीर्तिधर। इसका सही उत्तर हो जाएगा कीर्तिधर। वेश्याओं का मंदिर किसे कहा जाता है? रणकपुर का जैन मंदिर है, वहां पे दो मंदिर, एक आदिनाथ का मंदिर है और एक नेमीनाथ का मंदिर है। तो जो नेमीनाथ का मंदिर है उसी को ही वेश्याओं का मंदिर कहा जाता है, जो कि रणकपुर में स्थित है। और चौमू का जैन मंदिर है, इसी को आदिनाथ का मंदिर कहा जाता है। तो इसका सही उत्तर है ए। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसे ही वीडियो और चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करें। Thank you.